हरिः मुग्धं स्निग्धं मधुरमुरली माधुरी धीरनादैः कारं कारं करणविवशं गोकुलं व्याकुलत्वम् श्यामं कामं बुधजनमनोमोहनं मोहनाङ्गम् चित्ते नित्यं निवसतु महो वल्लभी वल्लभं नः। यः स्वानुभावमखिल श्रुतिसारमेकम् अध्यात्मदीपमति तितीरशतां तमोऽन्धम् संसारिणां करुणयाः पुराणगुह्यं तं व्यास सूनुमुपयामि गुरुं मुनीनाम्। स्वभावे रामोऽयं स्वजनतमसो नाशकरणः। स्वलीलायां कृष्णः प्रबलपुरुषार्थे पृथुरिव। गिराशीरप्येकी भवति सततं कस्य हृदये। अखण्डानन्दोऽयं हृदयसदने मे विलसतु। ॐ नमः परमहंस स्वादितचरणकमलचिन्मकरन्दाय भक्तजनमानसनिवासाय श्रीरामचन्द्राय। सद्गुरुं सद्गुणाधारं ध्यानगम्यं निरञ्जनम् अखण्डानन्दपादं वै भूयो भूयो नमाम्यहम्। अखण्डानन्दपादं वै भूयो भूयो नमाम्यहम्। बोलो भक्तवत्सल भगवान की जय, सदगुरुदेव भगवान की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे। परमादरणी प्रातस्मरणी अनंत श्री समलंकृत श्री प्रेमपुरी जी महाराज के एवं श्री महाराज श्री के श्री पावन पवित्र चरणारविंदों में कोटिशः वंदन। भगवत कथानुरागी भक्त वृंद एवं मातृशक्ति, आप सभी भी हमारे मोहन के ही अनेकानेक रूपों में विराजमान हैं। ये मनमोहन की ही अनेकानेक झांकी देख करके आप सबके भी पावन चरणों में मैं कोटिशः वंदन करता हूं। आओ हमारा जीवन भगवत चरणारविंद में कैसे अग्रसर हो, उनके चरणों का चंचरीक हमारा जीवन कैसे बने, इसके कुछ सूत्र श्री कुन्ती बुआ के मुखारविंद से श्रवण करें। कुन्ती बुआ ने कहा कि केशव, आप अकिंचन गोचर हैं, जिसके चित्त में संसार की किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान के प्रति ममता नहीं है और उसका अभिमान भी नहीं है, उसी के आंखों के सामने आप प्रकट होते हो।
यहां पर कुन्ती बुआ ने चार अभिमान के केंद्र गिनाए हैं। इन अभिमानों के केंद्र से बचना चाहिए। एक तो उच्च कुल में जन्म लेने का अभिमान। उच्च कुल में जन्म होना दोष नहीं है। प्रारब्ध के आधार पर आपको अच्छे घर में जन्म मिलेगा। शुचि नाम श्रीमताम गेहे योग भ्रष्टो भी जायते। कोई योग भ्रष्ट व्यक्ति भी उत्तम कुल में जन्म लेगा। उत्तम कुल में जन्म लेना कोई दोष नहीं है, किंतु उस कुल का अभिमान हो जाना दुखदाई है। आज मैं प्रातःकाल बैठकर चिंतन कर रहा था कि भागवत में ऐसा कोई पात्र है जिसे अपने उत्तम कुल में जन्म लेने का अभिमान है। कई पात्रों पर दृष्टि गई, उसमें से दो, दो पात्र ऐसे नजर आए जिनको अपने उत्तम कुल का अभिमान है, नलकूबर और मणिग्रीव। ये कुबेर के बेटे हैं और कुबेर एक धन वाला व्यक्ति है, सम्मानित व्यक्ति है। इन दोनों को भी अपने कुल का बहुत अभिमान था और उस कुल के अभिमान से, अभिमान से होता क्या है नारायण, ये बहुत ध्यान देने की बात है। हमारे जीवन में किसी भी विषय का यदि अभिमान आता है तो हमारे से उपेक्षाएं चालू हो जाती हैं। हम बड़े व्यक्ति की भी उपेक्षा करते हैं, क्योंकि अभिमान व्यक्ति की आंखों में जब आ जाता है, चित्त में आ जाता है, तो वह अपने से बड़ा किसी को समझता ही नहीं है। और यही कारण हुआ कि उन दोनों के जीवन में देवर्षि नारद जैसे महात्मा का अपमान हो गया। उनका संग बहुत अच्छा था, नलकूबर मणिग्रीव का संग में भगवान शिव का शाश्वत संग मिला था।
किंतु कुल का अभिमान उनको ऐसा था ऐसा था कि हम इतने बड़े बाप के बेटे हैं, हमारे पास किसी प्रकार की पैसे की कमी नहीं है, हमारे पास पैसा भी है, पावर भी है, हम जैसे चाहें वैसे रह सकते हैं। और ये अभिमान उन दोनों को कहां ले गया कि वृक्ष योनि में जाना पड़ा, जड़ योनि में। वो तो नारद जी महाराज की कृपा है कि भगवान मिले, वो एक अलग बात है। देखो, जन्म का अभिमान भी हमारे जीवन में पतन का कारण है। अगर जन्म का अभिमान ऐसा हो कि ऐसे कुल में हम पैदा हुए, हमसे गलत काम नहीं होना चाहिए, तो यह आपको उन्नत की ओर ले जाएगा। हम लोग कई बार चिंतन करते हैं, जैसे कहीं सभा में हैं, हमको तो कई दोषों से बचने का अवसर मिला महाराज श्री के साथ संबंध संबंध से जुड़ने के कारण। हमें याद है कि एक बहुत बड़ी सभा थी कोटा में, राजस्थान में, भारत के उसमें विशिष्ट विशिष्ट संत जन आए थे। हमारे पूज्य सतमित्रानंद जी महाराज, चारों शंकराचार्य, तो मेरे को भी वहां जाने का अवसर मिला। तो हमारे जैसे वक्ता की तो वहां कोई पूछती ही नहीं, बड़े बड़े दिग्गज महात्मा जहां हों, हम सुनते थे हर सभा में बैठ करके। कुछ ऐसा विवाद हो गया आपस में किसी धर्म की व्याख्या को लेकर के। धर्म सभा थी, नीति सभा थी, ऐसे अलग अलग करके सभा उन महात्माओं ने रखी थी। धर्म की व्याख्या किसी संत ने अमर्यादित कर दी। अब महाराज जिनको मौका नहीं मिला था वो सब बेचैन हो गए, ये तो गलत बोलता है और इसको मौका मिला, हमको नहीं मिला। वो सब इकट्ठा हुए और हमको मुखिया बना दिया। मुखिया बनाकर कहा कि इसका खंडन करना है और हम आपको बोलने का समय दिलाएंगे। सब नए नए उम्र के महात्मा इकट्ठे हो गए, कुछ पुराने भी। हमने दो दिन तक सब चिंतन किया कि धर्म की व्याख्या कहां कहां पर है और इनका कैसे खंडन करना है, जो बोले हैं उसको कैसे खंडन करके अपनी बात स्थापित करनी है। रात में एक एक बजे बैठ करके सब चिंतन करके इकट्ठा किए प्रमाण सब। किंतु जब सभा में बोलने का नंबर हमारा आया तो संचालक महोदय को हम वंदन करते हैं उन्होंने कहा कि अब आपके सामने वो बोलने के लिए आ रहे हैं जिनके आराध्य गुरुदेव किसी का कभी खंडन करते ही नहीं थे, कभी किसी का खंडन नहीं करते थे, उन्हीं की परंपरा से ये हैं। अब हम उनको आहूत करते हैं कि वो आकर के यहां बोले। अब तो हमारा परिश्रम सब व्यर्थ। अब मैं चिंतन उस झांकी को कभी याद करता हूं तो अश्रु आ जाते हैं। बड़े बड़े महात्मा सभा में बैठे हैं और हम जब बोलने के लिए गए तो जो चिंतन करके गए थे उससे बिल्कुल अलग हो गया। अगर वो बोलते हैं तो परंपरा कट गई हमारी। अब हम बोलें तो क्या बोलें, क्योंकि तैयारी वही की थी हमने। अगर वो बोलते हैं तो महाराज जी की परंपरा गई, और नहीं बोलते हैं वो तो जिन महात्माओं ने हमको भेजा था अपना मुखिया बना करके वो नाराज हो जाएंगे। तो हमारे चित्त में एक धारा भई, हमने कहा वो नाराज हो तो नाराज हो, हमारे महाराज जी का नाम नहीं खराब होना चाहिए। तो मंगलाचरण करके हम विश्वम दर्पण दृश्यमान नगरी जैसे महाराज जी करते थे, और धर्म की केवल व्याख्या जो भागवत में है, वेद प्रणीतो धर्म यह धर्मस्तद विपर्ययः, मैंने उसका प्रतिपादन किया। सबसे पहले पूज्य सतमित्रानंद जी महाराज ने, बहुत पुरानी बात है, हमको 20 मिनट समय मिला था, उन्होंने कहा 10 मिनट हम इनको अपना देते हैं। अब आधा घंटा हो गया। इस शंकराचार्य जी महाराज ने कहा 10 मिनट मैं देता हूं। उस सभा में जहां बड़े बड़े महात्माओं को आधा घंटा मिलता था, हमको 1 घंटा 20 मिनट मिला बोलने को। और दूसरे दिन सब पेपर में हमारी बात थी जो हमने खंडन न करके सबका मंडन किया था। जब हमने पेपर पढ़ा और सब देखा तो मुझे ये लगा कि देखो, परंपरा का यदि बोध बना रहे तो व्यक्ति के जीवन में पतन नहीं होगा। सब बड़े बड़े महात्मा गले लगाते थे। उस समय मैं लाल वस्त्र में भी नहीं आया था, सफेद वस्त्र पहनता था। सब जो गले लगाते थे, सब प्रेम करते थे। अगर हमने खंडन किया होता तो ये प्रेम नहीं मिलता, गालियां मिलती। तो देखो, यदि अपने उच्च कुल का, अपनी परंपरा का बोध बना रहे कि हमसे कोई अपराध न हो जाए, तो ये यह बोध आपको उत्थान की ओर ले जाएगा, पतन की ओर नहीं ले जाएगा। अब कभी किसी को गाली देने का मन हो तो महाराज जी की याद आ जाए कि वो कभी नाराज नहीं होते, तो गाली दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। तो अपने कुल का बोध बना रहे, अभिमान के लिए नहीं, किसी को कष्ट न हो इसलिए, तो ये उत्तम है। अब देखिए दूसरा, जन्मैश्वर्य।
ऐश्वर्य के अभिमान से किस किस का पतन हुआ, भागवत में कई प्रमाण हैं। सबसे ज्यादा प्रत्यक्ष प्रमाण तो ऐश्वर्य के पतन का दक्ष का है। दक्ष हर बात में कुशल है। चतुर्थ स्कंद में इनकी कथा आप लोग सुनते रहते हैं। योग्यता की कमी नहीं है, संबंध की कमी नहीं है। अब भगवान शिव जैसे आत्माराम, आप्तकाम महापुरुष के जो ससुर साहब हों, सती जैसी जिनको बेटी मिली हो, और इतना ही नहीं, इनके जो बेटियों के विवाह हुए हैं, आप कभी चिंतन कीजिएगा, जो सोलह बेटियाँ उसमें से तेरह बेटियों के जो विवाह हुए धर्म के साथ, शांति, तुष्टि, पुष्टि, क्रिया, उन्नति, मेधा, तितिक्षा, ह्री, लज्जा, ये सब गुण थे। दक्ष के जीवन में ये सब गुण थे, तभी तो बेटियाँ थी उनकी। किंतु एक अभिमान आ गया पद का, ऐश्वर्य का, तो उस अभिमान ने दक्ष को कहाँ तक पहुँचा दिया? यहाँ तक पहुँचा दिया कि इतना बुद्धिमान व्यक्ति और गर्दन लग गई बकरे की, मैं मैं करने वाली गर्दन लग गई। हमारे एक महात्मा हैं, हमारे पूज्य राजेश्वरानंद जी, वो कहते हैं लोगों का हम बम बन जाता है, लोगों का हम बम बन जाता है, और बम में तो महाराज विस्फोट ही होता है ना, जनहानि होती है, धनहानि होती है, जीवन हानि होती है। तो देखिए, हम उनका ऐसा बम बना कि कितनी हत्याएँ हुई, यहाँ तक कि उनकी बेटी को भी जलना पड़ा। बेटी गई, नाम गया, अपकीर्ति हुई, गर्दन गई, और भगवान से तो दूरी बनने वाली है ही। तो ऐश्वर्य का पद भी व्यक्ति के जीवन में पतन का कारण है। व्यवहार में भी, परमार्थ में तो है ही है, व्यवहार में भी बहुत चीजें हानि होती है उससे। अभिमानी व्यक्ति को बहुत जल्दी क्रोध आता है और क्रोध आने से उसकी सोचने की क्षमता समाप्त हो जाती। वो हमारे एक गुरुजी थे जो कुश्ती लड़ना सिखाते थे, वो कहते थे कि जब अपने से पहलवान ज्यादा बलवान हो और सोचो कि इसको पटक नहीं पाएँगे, तो उसको ऐसी क्रिया करो जिससे उसको गुस्सा आ जाए। तो हम कहते थे गुस्सा आएगा तो और तेजी से पटकेगा, तो कहते थे गुस्सा आ जाएगा तो उसका बल ही चला जाएगा।
गुस्सा आने पर व्यक्ति निर्बल हो जाता है, विवेक काम करेगा नहीं, सोचने की शक्ति काम करेगी नहीं। तो देखो, जितना व्यक्ति के जीवन में अभिमान है उतना ही क्रोध ज्यादा है। अधिकतर जो क्रोधी होते हैं वो अभिमानी ज्यादा होते हैं, क्योंकि थोड़े से हमारा चोट लगेगी तो क्रोध आ गया अभिमान पर। तो दक्ष जैसा कुशल व्यक्ति भी ऐश्वर्य के मद में आकर के भगवान आशुतोष शिव जैसे महापुरुष का अपमान कर बैठा। देखिए, अभिमान से अपमान उत्पन्न होता है। अभिमान जीवन में आएगा तो अपमान की प्रणाली आ जाएगी, और जब अभिमान से अपमान आएगा तो भगवान दूर हो जाएगा। जहां अपमान की प्रणाली है वहां भगवान है ही नहीं। इसलिए जितने बड़े बड़े महापुरुष हुए हैं वो अपमान से बचते हैं, किसी का अपमान न हो। भगवान श्री राघवेंद्र सरकार तो यहां तक कहते हैं, सब ही मानप्रद आप अमानी, भरत प्राण समते मम प्राणी। सबको सम्मान दें और स्वयं सम्मान न चाहे, ये चित्त में होना चाहिए। होता क्या है अधिकतर कि यदि हम किसी को सम्मान देते हैं तो हम भी चाहते हैं कि हमारा सम्मान ये करे। अरे हम इसको बंधन करते हैं, हम सम्मान देते हैं तो हमें भी तो मिलना चाहिए। ऐसा व्यक्ति भगवान की ओर नहीं बढ़ेगा। सम्मान देकर सम्मान की कामना न हो, सम्मान देना सीखें, सम्मान पाने की अभिलाषा न हो। नारायण, ये सब है तो कठिन, कहना तो सरल है किंतु कठिन है, किंतु अभ्यास से कुछ भी हो सकता है, असंभव नहीं है। अभ्यास यदि अपने जीवन में करेंगे तो हम देखते हैं संतों के जीवन में महाराज ऐसे ऐसे प्रेम देते, ऐसे ऐसे सम्मान दें, किसी को भी सम्मान दें, क्योंकि सुनिचैव सुपाके च पंडिताः समदर्शिनः। तो जो समदर्शी हो तो किसी को भी सम्मान देगा। तो देखो, पहले कुल के अभिमान से बचें और उसके बाद ऐश्वर्य पद के अभिमान से बचें। ऐश्वर्य पद का सदुपयोग भी किया जा सकता है, दुरुपयोग भी किया जा सकता है। ऐश्वर्य पद मिला है तो सेवा में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। सेवा यदि करेंगे तो या इसका उपयोग है, और अभिमान करके किसी को कष्ट देंगे तो दुरुपयोग है। तो कुन्ती बुआ कहती हैं, प्रभो जन्मैश्वर्य श्रुतभिर। अब आया श्रुत माने ज्ञान।
और ये जो ज्ञान हमको है, याद रखिएगा, कभी भी हमको तो एक महात्मा ने कहा और मुझे अनुभव भी होता है ये, कि जितनी जितनी योग्यता हमारी आपकी बढ़ेगी, उतने उतने यदि सच्ची योग्यता है तो लगेगा कि हमारा ज्ञान बहुत कम है। महाराज आपको बताएं, संसार में इतना ज्ञान है, ये जीवन उसके लिए बहुत कम है। पूरे जीवन भर कोई सीखना चाहे तो ये विश्व महाराज ये जो ज्ञान का विश्व विश्वविद्यालय है, आप जीवन भर ज्ञान ले सकते हैं इससे। किंतु जब ये हो जाता है कि हम बहुत विद्वान हैं, हम बहुत श्रुत हैं, हमने बहुत योग्य योग्यता हासिल की है, और महाराज बहुत सावधानी की आवश्यकता है, क्योंकि यदि संग बिगड़ जाता है तो तुरंत ये रंग अभिमान का आ जाता है। अभी मैं एक जगह कथा कहने गया था तो एक सज्जन कुछ कटिंग किए, हर ढंग के लोग हैं। तो मैंने एक सज्जन से कहा कि ये जो बोल रहे हैं इनको हम जिंदगी भर पढ़ा सकते हैं। कहा कि अपने कोई बहुत समझते हैं, हम जिंदगी भर पढ़ा सकते हैं इनको। बोल तो गए भावावेश में, बाद में चिंतन किया, अरे ये क्या बोल गए भाई, ये भी तो एक अभिमान है कि हम जिंदगी भर इनको पढ़ा सकते हैं। हमने कहा गुरुजनों की सेवा किए, ये जो बोलते हैं इनको जिंदगी भर हम पढ़ा सकते हैं। तो देखो ये श्रुत का अभिमान आ गया, ये योग्यता का अभिमान आ गया, या विद्या का अभिमान आ गया। और जहां विद्या का अभिमान आया, याद रखिएगा पतन का हेतु चालू हो गया। अभिमान आते ही व्यक्ति का पतन का क्रम चालू हो जाता है। तो जन्म, ऐश्वर्य और श्रुत, श्रुत माने सुना हुआ ज्ञान या योग्यता, और चतुर्थ है श्री लक्ष्मी। ये लक्ष्मी का अभिमान तो लोगों को विदित है ही, सब जानते हैं, इसके भी कई उदाहरण भागवत में हैं लक्ष्मी के। महाराज छोटा सा अभिमान भी व्यक्ति के जीवन में लक्ष्मी का ऐसा आता है। हमने एक महात्मा से सुना कि एक हाथी सरोवर में जल पीने के लिए जाता था, तो सरोवर के तट पर बैठ करके एक मेढक उसको गाली देता था।
और महाराज पूरी रामायण सुनाए जब तक वो पानी पिए कि इसके बाप का घाट है क्या जो यहाँ पानी पीने आ जाता है। हाथी सोचता था ये मेढक हमको गाली देता है, बात क्या है? बोले मेढक ने इसके पीछे से किसी का बल होगा। ये भी राजनीति है, कोई छोटा व्यक्ति जब गाली देने लगे तो समझ जाने की कुछ कोई पीछे से तो बल नहीं है। कहा इसके पीछे से कोई ना कोई बल होगा। तो हाथी सोचने लगा किसका बल है, देखते हैं, अगर इसको थोड़ा छेड़ेंगे तो बल जो पीछे से दे रहा होगा प्रकट हो जाएगा। तो दूर से ही महाराज जहाँ वो बैठा था उस रेत को उसने ऐसे पैर से उछाला तो मेढक जाकर दूर गिरा और जहाँ वो बैठा था वो चांदी का एक रुपया था। वो महात्मा कहते थे वो एक चांदी के रुपए की गर्मी बोल रही थी जी। वो कहते थे एक चांदी का रुपया और उसमें इतनी गर्मी होती है कि हाथी को गाली दे दे। तो जिसके पास महाराज पैसा आ जाए और मद ना आए तो भगवान की बहुत बड़ी कृपा है, क्योंकि जब पैसा आ जाता है तो व्यक्ति को लगता है हम पैसे से सब कुछ कर सकते हैं, हम जो चाहें सो पैसे से कर सकते हैं। और ये अभिमान हमारे जीवन में पतन का कारण है, इससे भगवान नहीं मिलेंगे। इसलिए आप देखेंगे जितने बड़े बड़े संत हुए हैं, आप उनका जीवन देखिए, इतने सहज, इतने सरल, इतने रिजु। अरे साधु माने होता ही सरलता है। अगर सरलता न हो, सहजता न हो तो साधुता क्या है? क्योंकि अभिमान की शून्यता जीवन में आते ही सहजता आ जाएगी। अभिमान ही व्यक्ति को कड़क बनाता है। अपनी योग्यता का अभिमान, अपने ऐश्वर्य का अभिमान, अपनी बुद्धि का अभिमान, अपने पद का अभिमान, अपनी लक्ष्मी का अभिमान। और याद रखिए, इस अभिमान से अशांति के अलावा आपको और कुछ मिलने वाला नहीं है, क्योंकि भगवान है त्वाम अकिंचन गोचर। जिसके जीवन में किसी प्रकार का अभिमान नहीं है उसी को भगवान मिलते हैं। भागवत में एक श्लोक है बड़ा अनोखा, आप लोग कई बार सुने होंगे। जड़ भरत जी महाराज ने रहुगण को कहा कि तुम आत्मचिंतन में लगो, आत्मा के अतिरिक्त इस संसार में कुछ भी नहीं है। जड़ भरत ने कहा गुरुदेव ये बात समझ में आती है किंतु अभ्यास में नहीं आती है। समझ में तो आती है किंतु अभ्यास में आना बहुत कठिन है।
अभ्यास में कैसे आए? बोले कि गुरुजनों की कृपा हो। कैसी कृपा हो? वो कहते हैं कि याद रखने लायक बात यह है कि यह ज्ञान हमारे जीवन में तब तक अवतरित नहीं होगा जब तक किसी महापुरुष के चरण धूलि से हमारा अभिषेक न हो जाए। मैं चिंतन कर रहा था कि क्या किसी महापुरुष के जाकर चरणों में खूब रेत रगड़े और रेत रगड़ कर अपने ऊपर डाले तो क्या अभिमान मिट जाएगा? भाई चरण रज तो उसी का नाम हो गया। चरण रज माने जो चरण में धूली का संस्पर्श हो गया हो। वहां तो ऐसे ऐसे वाक्यों का प्रयोग किया है, रहु गणई तपसा न याति न चे जया निर्वपणाद गृहादवा न छंदसा नैव नैव जलाग्नि मध्य, न छंद पढ़ने से न हमारा जल आदि के मध्य में तप करने से बिना महत्पाद रजोभिषेकम। तो ये रजोभिषेक माने क्या? रजोभिषेक माने अभिमान की शून्यता। जैसे रज कण अभिमान शून्य है, वो कैलाश आश्रम में मैं लघुकौमुदी पढ़ने के लिए जाता था शुरू शुरू में। हमको लगता है बयासी की बात होगी, बयासी तिरासी की। तो एक महात्मा थे वहां जिनसे हम लघुकौमुदी पढ़ते थे, बिल्कुल सच्ची घटना सुना रहा हूं। लघुकौमुदी एक व्याकरण का छोटा सा ग्रंथ है प्रारंभिक। तो वह ग्रंथ पढ़ते थे, वो महात्मा कहते थे यदि जीवन में सफलता चाहते हो तो लघुकौमुदी को घोट करके पी जाओ, ऐसे बोलते थे, घोट करके पी जाओ। एक महात्मा थे महाराज, वो भी पढ़ने के लिए आते थे। उन्होंने क्या किया, दूसरे दिन आए तो पंच संधि तक के कागज गायब, पेज ही गायब। तो हमारी पोथी में झांक झांक करके वो देखें, पढ़ाना था तो हमारी बिल्कुल सच्ची घटना बता रहा हूं। हमारी पोथी में झांक झांक करके देखें तो पढ़ाने वाले ने कहा तुम्हारी पोथी कहां गई? बोले पोथी तो मेरे पास में है। तो क्या उसमें पाठ नहीं? बोले महाराज आप ही तो रोज कहते हो घोट घोट के पी जाओ, तो पंच संधि तक के कागज तो हम सिल में कूट कूट करके पानी में मिलाकर पी गए हैं। अब आपकी कृपा से कुछ दिन में हम सब पी जाएंगे। तो उन्होंने कहा बावरे, ऐसे घोट कर पीने से कल्याण नहीं, बीमार और पड़ जाएगा। देखो ये घोट कर पी जाना एक मुहावरा है।
अब कोई कहे कि महापुरुष के चरणों की धूली से अभिषेक हो जाए तो कोई महापुरुष आए तो एक बोरी रेत लेकर के आओ समुद्र से, दरिया से, और कहो रुको रुको हमको अभिषेक करना है। कैसे अभिषेक करना? बोले आप बैठो, पहले आपके चरणों में खूब रेत लगाएँगे और लगा लगा के अभिषेक करेंगे, क्योंकि भागवत में लिखा है बिना महात्पाद रजोभिषेकम कल्याण नहीं होगा, तो हमको अपना कल्याण करना है। तो नारायण ये तो मुहावरे की भाषा है। अभिमान शून्य होकर के महापुरुष के श्री चरणों में पहुँचे, जहाँ अपनी योग्यता का भी अभिमान होगा कि हम इतना पढ़े हैं, हमारे पास पैसा है। महाराज ये अभिमान तो ऐसे आ जाता है। महर्षि हमारे बताते हैं कि एक राजा के यहां हम गए तो राजा ने कहा कि हमारे साथ जितने महात्मा थे, बोले जो लाल कपड़े वाले उनको तो हम माला पहनाएँगे और जो सफेद कपड़े वाले उनको माला नहीं पहनाएँगे। महाराज जी ने कहा क्यों? बोले बात यह, हम इतने बड़े राजा होकर इन सफेद कपड़े वालों को क्या माला पहनाएँ। अब देखिए अभिमान है कि नहीं। हमको तो कोई महाराज कह दे कि गधे को माला पहनाओ और प्रणाम करो तो हम कर लेंगे, सफेद कपड़े वाले की बात क्या है? क्योंकि परमात्मा के अतिरिक्त दुनिया में जब कोई है ही नहीं, सत्ता ही नहीं है, तो किस बात का अभिमान कि इनको नहीं, इनको नहीं, इनको नहीं। ठीक है, व्यवहार की दृष्टि से थोड़ा जितना जरूरत है उतना रख ले। नारायण यहां ध्यान देने की बात है, भगवान अकिंचन गोचर हैं, जिनके जीवन में किंचित भी अभिमान है, किंचित भी अभिमान है, उसको भगवान मिलने वाले नहीं है। बाद में ये कहती हैं, प्रभो नमो अकिंचन वित्ताय निवृत्त गुणवृत्तये आत्मा रामाय शांताय कैवल्य पतये नमः। आप उनको मिलते हैं, उनके धन हैं। आप किनके धन हैं? जिन जो अकिंचन वित्त हैं। देखो नारायण मेरे, आप इसको अन्यथा मत लीजिएगा, ये मत सोचिएगा कि किसी के पास कुछ धन नहीं है तो अकिंचन है वो, और जिसके पास बहुत धन है वो अकिंचन नहीं है। भागवत में हम ऐसे गिना देंगे आपको, भागवत के चिंतन के आधार पर भी, कि सर्वस्व होने के बाद भी वो अपने को कुछ नहीं मानते, अकिंचन वित्त है। वह परमात्मा ही जिनका धन है। अम्बरीश जैसा महापुरुष आप कहाँ देखेंगे? अम्बरीश का जीवन का भी चिंतन कीजिए, वैभव की कमी थी क्या?
जनक के पास क्या वैभव की कमी थी क्या? अम्बरीश का जीवन यदि कोई महाराज ऐसे भागवत सप्ताह में तो वह संपूर्ण चित्रण नहीं किया जा सकता उनके एक एक चरण का चरित्र के, किंतु ऐसे स्वतंत्र कभी कोई चिंतन करे उसका बैठ करके, तो अम्बरीश का जीवन इतना पवित्र है। सवई मन कृष्ण पदारविंदयो हो, उनका संपूर्ण जीवन भगवान के चरणारविंदों में समर्पित है और उनके लिए सोना भी लोष्ठवत है, सोना की भी कोई कीमत नहीं है। राजा हैं तो ये मत समझिएगा कि किसी के पास धन नहीं है तो बहुत बड़ा त्यागी है। अपने पास होने के बाद भी उसका अभिमान न हो। हमारे एक महात्मा कहते थे ऋषिकेश में, ठंड में कभी हम बिना कपड़े पहने जाएं पढ़, पढ़ने के लिए तो डांटते थे, बोले कपड़े पहन के आना चाहिए। तो हम कहते थे नहीं नहीं, हम विरक्ति से जीवन जिएंगे, विरक्ति का जीवन अच्छा लगता है हमको। तो कहते थे वो भिखारी भी तो विरक्ति का जीवन जीता है। रोड पर बैठा हुआ व्यक्ति भिखारी का भिखारी भी जीता है जीवन। तो हम कहते थे उसको तो बेचारे को मिलता नहीं है। देखो वस्तु न हो और हम कह रहे त्याग कर दिया, उसका नाम त्याग नहीं है। हमारे पास कोई वस्तु है ही नहीं, हमको हमने कहते हमको अभिमान ही नहीं उसका। अरे हो और तब अभिमान न हो तो माना जाए, तो होने के बाद व्यक्ति के जीवन में अभिमान न हो और वहां यदि अभाव है तो अभाव का कष्ट न हो कि ये वस्तु हमारे पास नहीं है। याद रखिएगा, अभाव में यदि कोई कपड़ा नहीं पहनता तो उसका नाम तप नहीं है, परिस्थिति है। अभाव में यदि कोई भोजन नहीं करता है तो उसका नाम तप नहीं, परिस्थिति है। और सबका भाव है, सब कुछ होने के बाद वह यदि उसको ग्रहित नहीं करता है तो तप है। तप और अभाव में, परिस्थिति में बहुत फर्क है। तो देखो, ध्यान देने लायक बात यह है कि भगवान उनके धन है जिनके जीवन में अभिमान नहीं। नमो अकिंचन वित्ताय। और देखिए, ये भगवान निवृत्त गुण वृत्तये, भगवान किसी भी गुण में आवृत नहीं होते, किसी भी सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण से ढकने वाले नहीं हैं। अच्छा, कहीं भी रहें तो उससे संश्लिष्ट नहीं होते हैं। भगवान की विलक्षणता देखिए, भगवान जिसे मैं अब सायंकाल सुना रहा हूं, गोपियों के मध्य में रह करके भी काम का संचार होता है क्या? ये निवृत्त गुण वृत्त है।
सहस्र सहस्र नहीं, करोड़ करोड़ ब्रजांगनाएं हैं और एक से एक सुंदर ब्रजांगनाएं हैं, जिनके सौंदर्य को देख करके सामान्य व्यक्ति तो विह्वल हो जाए। और हमारे श्याम सुंदर उनके साथ रहते हैं, बात करते हैं, मिलते हैं, जुलते हैं, किंतु किसी के साथ लगाव नहीं है। कारण क्या है? किसी भी गुण से भगवान बंधते नहीं है। निवृत्त गुण वृत्तये। अच्छा, गुण वृत्तये का अभिप्राय एक तो यह है कि सतोगुण रजोगुण से नहीं बनते, अथवा भगवान किसी विशेष गुण माने हमारे जीवन में कोई विशेषता आ जाए कि ये हमारा गुण है तो भगवान उस गुण को देखकर बंध जाएंगे, ऐसा भी नहीं। भगवान कोई विशेषता को देखकर बंध जाएं, ये बिल्कुल नहीं। भगवान तो कृपा से ही बनते हैं। आप ध्यान देंगे भागवत में श्याम सुंदर को यशोदा मैया उखल में बांधने के लिए पकड़ना चाह रही है, भगवान भाग रहे हैं। मूल की बात सुना रहा हूं मैं। मां बहुत थक गई, इतना थक गई कि पसीना पसीना हो गई। तो भगवान महाराज खड़े हो गए। सुखदेव जी महाराज कहते हैं, कृपया सी स्वबंधने। भगवान यदि मां के बंधन में बंधे तो कैसे बंधे? बोले कृपया, कृपा करके। अगर कृपा न करते तो मां के बंधन में नहीं बनते। मां को कृपा, मां पर कृपा हुई भगवान की, तो भगवान किसी विशेष गुण से आकर के बंध जाएं कि हम बहुत सत्यवादी हैं या बहुत हम धर्मनिष्ठ हैं या हम बहुत बड़े तपस्वी हैं, इसलिए भगवान आकर के हमारे तप से प्रभावित होकर के, सत्यनिष्ठा से प्रभावित होकर, धर्मनिष्ठा से प्रभावित होकर के, दान के गुण से प्रभावित होकर के भगवान बंध जाएंगे तो नहीं बंधेंगे, क्योंकि निर्वृत्त गुण वृत्तये, वो किसी गुण से बांधे नहीं जाते। क्यों? बोले आत्मा रामाय शांताय, वो तो आत्मा राम हैं, अपनी आत्मा में रमण करने वाले और शांत स्वरूप हैं, राग द्वेष से रहित हैं और कैवल्य माने मोक्ष के स्वामी हैं। मोक्ष को प्रदान करने में समर्थ है। और इतना ही नहीं, कुन्ती बुआ कहती हैं, मन्ये त्वाम कालमीशानाम अनादि निधनम विभुम समम चरंतम सर्वत्र भूतानाम यन्मिथक्कनी।
मन्ये त्वाम काल ईशा कालम ईशानाम। कहती मैं तो आपको मानती हूं। बोले क्या मानती हो? बोले काल मानती हूं। भगवान देखो काल है, समय। काल का अर्थ मौत भी है और काल का अर्थ समय भी है, दोनों अर्थ हैं। तो नारायण ध्यान देने की बात यह है कि जीवन के रूप में तो भगवान को निहार लें, किंतु काल के रूप में निहारें तो गड़बड़ है। भाव भगवान जीवन देने वाले भी वही हैं, जन्म देने वाले, जीवन देने वाले और मृत्यु देने वाले। कुन्ती बुआ कहती हैं काल रूप आप हैं, आप ही ईश्वर हैं। और कैसे ईश्वर? ऐसे नहीं कि जन्म मृत्यु वाले हैं। अनादि निधनम विभुम, आपका कोई आदि नहीं है, अर्थात आप अनादि हैं, सबसे आदि आप है। अच्छा, किसी को ब्रह्म के जन्मदिन का पता हो तो बताना। कृष्ण का तो जन्मोत्सव मनाते हैं, राम का जन्मोत्सव मनाते हैं, ब्रह्म का जन्मोत्सव कब मनाते हैं? होता है कभी कि आज ब्रह्म का जन्मोत्सव है, नारायण जन्मोत्सव है? नहीं है। कारण क्या है कि वो तो अनादि है, कब पैदा हुआ था किसी को पता नहीं है, उसके आदि का कुछ पता ही नहीं है। कल मैंने निवेदन किया था, जैसे भगवान के जन्म का किसी को पता नहीं है, वैसे माया के भी जन्म का किसी को पता नहीं है। माया कब जन्मी थी, इसलिए लक्ष्मी नारायण का कब मिलन हुआ यह भी पता नहीं है। ये तो हमारा जो लक्ष्मी नारायण का विवाह का जन्मोत्सव हम मानो मना ले, विवाह उत्सव मनाने, वो तो नकली है, वो तो बनावटी है जी। वो तो लीला के लिए भगवान ने कर लिया कि चलो भाई अमुक जगह हो जाए, विवाह के समय मना लिया जाए। तो भगवान अनादि हैं, अर्थात इनका कोई आदि नहीं है। और हमारा समम चरंतम सर्वत्र भूतानाम यन मिथक कली, आपस में कलह जो होता लोग झगड़ते हैं, जैसे पांडव कौरवों का झगड़ा था, तो ऐसा नहीं कि भगवान केवल पांडवों का ही सहयोग दे रहे थे, वो कौरवों का भी सहयोग दे रहे थे। समम चरंतम, सब में महाराज वो विचरण करते हैं, और सब में शक्ति के रूप में कौन है?
अरे जो कौरवों में शक्ति है वो भगवान की शक्ति है, असुरों में जो शक्ति है वो भगवान की शक्ति है, और देवताओं में जो शक्ति है वो भगवान की शक्ति है। मैं एक दिन चिंतन कर रहा था, जब सब में शक्ति देकर झगड़ा आप ही करते हो तो झगड़ा करवाते ही काहे को? ये दैवासुर संग्राम जब से हुआ है, याद रखिएगा, जब से सृष्टि है। कई लोग कहते हैं महाराज आकर के इसमें बहुत अधर्म बढ़ गया है, बहुत आतंकवादी बढ़ गए हैं, बहुत अत्याचारी बढ़ गए हैं। मैं कई भी चिंतन करता हूं, कब नहीं थे, कम ज्यादा हो सकता है, सतयुग में भी थे कि नहीं? वहां भी चोरी होती थी, वहां भी झूठ बोला जाता था, हम सुना सकते हैं। वहां भी स्त्रियों का अपहरण हो जाता था, वहां भी ऐसे ऐसे अधर्म का वर्णन है कि गुरुजी कहीं चले गए तो गुरुजी की पत्नी को लेकर चेला ही भाग गया। ये सतयुग की बात सुना रहा हूं मैं आपको। तो काम क्रोध लोभ का संचार वहां भी था कि नहीं था? त्रेता में भी सुना सकते हैं, द्वापर में तो खूब ही मामला है। भाई बात यह है, जब से ये सृष्टि बनी है नारायण, तब से सतोगुण रजोगुण और तमोगुण है। तो सतोगुणी व्यक्ति भी रहेंगे, रजोगुणी व्यक्ति भी रहेंगे, तमोगुणी व्यक्ति भी रहेंगे। तो ये गुण वाले लोग रहेंगे। जैसे शरीर जब तक है, चाहे हमारा शरीर हो चाहे आपका शरीर हो, इसमें कफ, वात और पित्त तीनों रहेंगे। अगर हम सोचें कि हमारे शरीर से कफ समाप्त हो जाए एकदम, तो कफ समाप्त होते जीवन समाप्त हो जाएगा। कफ की भी जरूरत है, पित्त की भी जरूरत है, कफ वात की भी जरूरत है। अच्छा, रोग कब होते? जब विषमता होती है, जितनी आवश्यकता नहीं उससे ज्यादा बढ़ जाए। शरीर में यदि ठीक तुलना से रहें तो निरोगी हम रहें। इसलिए आयुर्वेद तो हमारा पूरा का पूरा इसी पर टिका हुआ है। आयुर्वेद का दर्शन ही त्रिदोषों पर टिका हुआ है। आयुर्वेद के जानकार रोग का पता भी इसी से लगाते हैं। और ऐसे ऐसे महाराज जानकार अभी तो कम है, नाड़ी पकड़ते ही बता देंगे क्या है। अब एक वैद्य के पास हम बैठ करके सीख रहे थे, हमने कहा नाड़ी से कैसे पता लगाते हो कि ये हो गया? तो उन्होंने फिर हमको सिखाया कैसे पकड़ो, तो कैसे कैसी गति है, कितनी तेज नाड़ी चल रही है या सर्पाकार नाड़ी चल रही है, रुक रुक करके ऐसे घूम घूम करके, इसका भी पता चलता है। तो अलग अलग पता चल जाएगा, सर्पाकार चल रही तो कौन सा दोष हो गया है, गति तेज है तो कौन सा दोष है, गति धीमी है तो कौन सा दोष है, और किस दोष से कौन कौन से रोग होते हैं, ये उससे पता चलता है नाड़ी से कि ये अगर दोष बड़ा है तो ये ये चीजें हो जाएंगी।
कब बड़ा है तो ये होगा, पित्त बड़ा है तो ये है, ये होगा, बात बड़ा है तो ये होगा। तो मैं निवेदन कर रहा था, शरीर में तीनों चीजों की आवश्यकता है। वैसे सृष्टि में भी तीनों चीजों की आवश्यकता है, सतोगुण की भी, रजोगुण की भी, तमोगुण की भी। और संसार में काम, क्रोध, लोभ की भी आवश्यकता है। अगर जीवन में काम न हो तो हम आप पैदा हुए होते, पैदा ही नहीं होते जी। किंतु जीवन में अनुशासन होना चाहिए, इसमें धर्म का ब्रेक होना चाहिए। धर्म माने ब्रेक। धर्म को यदि आज की भाषा में कहा जाए तो ब्रेक। अनुशासन हमारे जीवन में हो। यदि अनुशासन हमारे जीवन में बना रहेगा तो काम बन गया। कितना चाहिए हमारे जीवन में एक धर्म का अनुशासन, धर्म का ब्रेक हमारे हाथ में होना चाहिए। तो मैं निवेदन कर रहा था, ये कहती हैं कि त्रिगुणात्मक वृत्ति बनाई आपकी, बनी आपसे, किंतु उससे आप ढकते नहीं हैं, उसके बस में होते नहीं हैं। और समम चरंतम सर्वत्र, सर्वत्र समम चरंतम, सब जगह आप महाराज सम महाराज विचरण करते हैं। अच्छा देखो, यहां पर जैसे जो बल्ब जल है उसमें भी बिजली का संचार है, एसी में भी बिजली का संचार है, इस माइक में भी बिजली का संचार है। अगर विद्युत इसमें ना आए तो ये ध्वनि नहीं करेगा, अगर विद्युत बल्ब में न जाए तो प्रकाश नहीं करेगा, अगर विद्युत अपने एसी में न जाए तो ठंडक नहीं करेगा। तो विद्युत तो सम सब सब में सब सम है। जितनी विद्युत जा रही है एसी में, बल्ब में और माइक में, किंतु सबका काम अलग अलग है। वैसे असुर में भी भगवान की शक्ति है, मनुष्य में भी भगवान की शक्ति है, देवताओं में भी भगवान की शक्ति है, किंतु जिस गुण से प्रभावित है वो अलग अलग काम कर रहे हैं। अच्छा, कोई महाराज यदि झगड़ा भी करता है, यन मिथा आपस में झगड़ते हैं, यन मिथक कली, तो महाराज आपस में झगड़ा कर, झगड़ा करने के बाद भी भगवान ऐसा नहीं कि उनसे शक्ति का अलग करते, उनके लिए तो बराबर है। बाद में एक बात बड़ी विलक्षण कुन्ती बुआ कहती हैं, नवेद कश्चिद भगवान चिकीर्षितम तवेह मानस्य नृणाम विडंबनम। हे भगवान, लोग या नहीं जान पाते कि आपका अवतार क्यों होता है।
अच्छा, आप कभी चिंतन करो, भगवान के असुरों को मारने के पैदा होते हैं? भगवान तो संकल्प कर दें तो सब मर जाएं। आप कभी गीता का तो चिंतन सुनते ही हैं। भगवान ने अर्जुन को सबको मरा हुआ दिखा दिया कि नहीं? पहले से मरे थे, निमित्त मात्रम भव सव्य साचिन। तो किस लिए भगवान नवेद कश्चित भगवान चिकीर्षितम, आप क्या इस इच्छा लेकर, क्या हमारा चिंतन करके आप अवतार लेते हैं, मनुष्य नहीं समझ पाता। और एक बात आपको बताएं, नयस्य कश्चित दयितोसि करियचित, आपकी दृष्टि में कोई अपना नहीं है और आपकी दृष्टि में कोई पराया नहीं है। ये तो हम आप अपनी दृष्टि से बनाते हैं, ये उनके, ये उनके, ये उनके। न कस माना नयस्य कश्चित दयितोसि करियचित, कोई आपका दयित नहीं है, प्यारा नहीं है। और द्वेषश्च यस्मिन विषया मतिर्नृणाम, किसी से आपको द्वेष नहीं है। मैं तो कई बार चिंतन करता हूं, जिसके जीवन में भगवत प्रेम जग जाता है उसके जीवन के रागत द्वेष मिट जाते हैं, और जो भगवान स्वयं है उसके जीवन में रागत द्वेष कैसे होंगे? ये रागत द्वेष तो जीव के जीवन में है। आप प्रहलाद जैसे भक्त का जीवन देखिए, प्रहलाद के जीवन में क्या भगवान के भक्त हैं वो, क्या उनके हृदय में किसी के प्रति द्वेष है? प्रहलाद को भी किसी से द्वेष नहीं। कहां तक कहें, जो पिता उनको मारने का भी प्रयास करता है उसके प्रति भी द्वेष नहीं है। और जब श्री नृसिंह भगवान ने प्रहलाद से कहा बेटा वर मांगो, पहले तो मना कर दिया, बाद में यही वर मांगा, वर देशान महेश्वर, हे वर देने वालों महेश्वर, हमारे पिता ने आपकी बहुत निंदा की, अविद्वांस तेज ऐश्वरम, वो आपके तेज को ऐश्वर्य को नहीं जानता था, इसलिए उसने आपकी बहुत निंदा की। आप कृपा कीजिए हमारे ऊपर और ऐसा वर दीजिए कि हमारे पिता की दुर्गति न हो। ये देखिए भक्त का हृदय, जन्म जन्म माना जब से जन्म हुआ तब से द्वेष करने वाले पिता के प्रति भी द्वेष नहीं है। मीरा के भी चित्त में किसी के प्रति द्वेष नहीं था। तो जिसके हृदय में किंचित भक्ति का महाराज प्रादुर्भाव हो जाए, तो राग द्वेष मिट जाते हैं तो भगवान के चित्त में राग द्वेष कहाँ से होंगे? तो बोले, आपके जीवन में राग द्वेष बिल्कुल नहीं है, कोई जान नहीं पाता है कि क्यों आपका अवतार होता है। सब लोग महाराज अपने अपने ढंग से उसको बोलते हैं। गीताकार तो यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, धर्म की ग्लानि के लिए होते हैं। श्री हनुमंत लाल जी महाराज भागवत में कहते हैं, महाराज केवल आपका अवतार दुष्टों के दलन के लिए नहीं होता है। रक्षो बधाई व न केवलम विभो मर्त्यावतारस्तु ही मर्त्य शिक्षणम। वो कहते हैं तो मनुष्यों को शिक्षा देने के लिए भगवान अवतार लेते हैं, कैसे जीना चाहिए। तो सबके अपने अपने मंतव्य हैं, आप किस लिए प्रकट होते हो ये तो आप ही जानो। बाद में महाराज अवतारों की कुछ चर्चा करती हैं, जो बहुत मधुर इनका चिंतन है, वह हम क्रमशः श्रवण करेंगे। अंत में अपने आराध्य के पावन चरणों में हमारी यही प्रार्थना है, हमारी मति रति गति उन्हीं के पावन पवित्र चरणारविंदों में बनी रहे। इसी प्रार्थना के साथ ये उनकी वाणी उन्हीं के पावन पवित्र चरणारविंदों में समर्पित। एक सूचना भी हमारे गिरीश भैया तो देंगे ही, मैं एक सूचना दे देता हूं जो सायंकाल के श्रोता है रास पंचाध्यायी के, मुझे ऐसा लगता है कि आज करीब पंद्रह बीस मिनट लेट कथा चालू हो पाएगी, क्योंकि हमको जाना है परोपकार में, परोपकार में जाना है जी। तो परोपकार में तो कई बार समय लगी जाता है, तो प्रयास तो करेंगे कि हम ठीक छह बजे यहां आ जाएं। यदि नहीं आ पाए पंद्रह बीस मिनट तो आप लोग धैर्य नहीं छोड़िएगा, भाग के नहीं जाऊंगा, आ जाऊंगा। इसलिए जब तक ना आए तो भजन आदि आप लोग श्रवण करते रहना। बोलो भक्तवत्सल भगवान की जय।